Hello to Family, Welcome to me I am Ulrich Faisal तो आज के जुआ में का ठॉपिक है सीमेशर कोड के उपर जिसके हम देखेंगे के सीमेशर कोड को अलग अलग पॉचिन से कैसे प्ली गया सकता है और किन किन पॉचिन से सीमेशर कोड को प्ली कया सकता है एंड फोई काईड इंफर्मेशन के मेरी औल में जब कॉष्ट की लास्ट वीडियो और तब अगर आप तो कि अगर कोष्ट की पिए नहीं किया तो बेसे जो करें तो पिए व्यूच के लिए यह प्लेली स्काफ बने पीचल नहीं आदी जिनको पहों को लेकर नहीं आती सब्सक्राइब करते हैं और देखते हैं कि सीमेजों को कितनी तरीके से प्लेके से प्लेकिया सकता है इस फरस्ट शेप आफ सीमेजों को आपको डिखार होगा एं मैं एकस्पेर्म भी कर दता हूं इस शेप को प्ले करने के लिए सबसे पहले हम लोगो रखना पड़ेगा 2nd string के 1st fret पर रखेंगे 1st finger and 4th string के 2nd fret पर रखेंगे 2nd finger and 5th string के 3rd fret पर रखेंगे 3rd finger this is 1st position of 3 major chord अब उन्हों देखेंगे इसका 2nd shape this is the 2nd position of 3 major chord and ये एक तरह की bar chord में play कर रहा हूं है 3 major chord को तो इसको play करने के लिए हमनों simply 1st and 2nd string के 8th fret पर रखेंगे 1st finger दोनों को एक साथ hold करेंगे and 3rd string के 9th fret पर रखेंगे 2nd finger and 4th string के 10th fret पर रखेंगे 4th finger and 5th string के 10th fret पर रखेंगे 3rd finger this is C major chord 2nd position अब उनों देखेंगे इसकी 3rd position इसको 3rd position से कैसे play किया सकता है this is the 3rd position of C major chord इसमें simply जैसे मुने 1st step को play किया था same वैसे play करना है but pinky finger को 1st string के 3rd fret पर रखेंगे इसमें थोड़ा सी difference है तो मैं बताता हूं इसको कैसे play करेंगे वेल्कुल सेम पहले आले की तरह और 2nd string 1st fret 1st finger 4th string 2nd fret 2nd finger 5th string 3rd fret 3rd finger and 1st string 3rd fret 4th finger this is 3rd position of C major chord तो अब हम दो देखेंगे इसकी 4th position this is 4th position of C major chord यह थोड़ी tough chord है तो beginner में भी इससे play ना कर पाएं जब आप लोग C major chord डिफेंट पोजिशन से play करने लगें then आप लोग कोशिच कर सकते हैं इस chord को play करने की but पहले जो मैंने 1st chord दी उसको practice करें and सबसे पहले open play करने ही कोशिच करें then थोड़ा बत जब आपका level increase हो then आप लोग कोशिच कर सकते हैं तो इसको play करने के लिए simply हम लोग क्या करना है 3rd fret पे सारी string को hold करना है 1st finger से and 5th fret पे 2nd, 3rd, 4th string को hold करना है 3rd finger से और यह string को ऐसे करना है कि पीछला इससे sound आये यह 4th fret का sound आये तो उपा के 3 strings 1st second 3rd को hold करना है 3rd finger से नीचे आली open छोड़ देना है और यहां से इस पे sound आना चाहिए 1st finger पे and यह पूरी यहां पे hold रहेगी इस जगा पर यह बन जाएगी C major chord अब हम देखेंगे इसकी 5th position जो की बहुत easy है जैसे 1st position थी तो beginner चाहें तो इसको 1st position और यह जो आप मैं 5th position बताने जा रहा हूँ इसको play कर सकते हैं यह बहुत easy position है C major की तो आपनों देखते हैं 5th position of C major chord this is 5th position of C major chord and इसको play करने के लिए simply हम लोग को 1st string के 3rd fret पर रखना है 1st finger and 5th string के 2nd string पर रखना है sorry 5th fret के 2nd string पर रखना है 4th finger and 3rd string के 5th fret पर रखना है 3rd finger and 4th string के 5th fret पर रखना है 2nd finger और उपर की डोनों strings को हम लोग 5th और 6 को thumb से mute कर लेंगे उसका sound नहीं आना है sound नहीं आना चाहिए तो यह बन जाएगे हम लोग की C major chord तो थैंक यू फर वच्छिंग इस वीडियो I hope you like this video and अश्या करता हूँ आपको आश की वीडियो पसंद आई होगी अगर आप नोगे मुझे पुछ पसंद आए हो या वीडियो तो उसको राज करें जरू करें और आप लोगे कोई भी बिज्योन हो कोई भी सजेशन हो तो आपके मुझे मुझे कमले बॉक्स में करके बता सकते हैं सब्सक्राइब ने किया तो सब्सक्राइब करते हैं आपको सब्सक्राइब करें ताकर मेरी हर वीडियो नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकें झाले मिल सकें